इंडियन एंशिएंट हिस्ट्री यानी कि भारत का अपना पौराणिक इतिहास, जिसमें न जाने कितनी ऐसी कहानियां भरी पड़ी हैं जो हमें हमारे रिच कल्चर से रूबरू कराती हैं और साथ ही हमें लाइफ में उन कहानियों से सीख लेके आगे बढ़ने की प्रेरणा देती हैं। तो एज we know कि अभी फिल्म इंडस्ट्री में ट्रेंड चल रहा है इंडियन एपिक्स एंड स्क्रिप्चर्स पे बेस्ड मूवीज बनाने का, जो कि काफी लेट आया है, लेकिन I am happy कि कम से कम आया तो सही। तो इस वीडियो में हम ऐसी ही तीन अपकमिंग मूवीज की बात करेंगे डिटेल में, जो कि हमारे इंडियन एंशिएंट कल्चर से हमें रूबरू कराएंगी। इस सीरीज पे मैं पहले भी दो वीडियो बना चुका हूं, ये उसी सीरीज की तीसरी वीडियो है। और हाँ, इस वीडियो में वो मूवीज मैंने कवर की हैं जो उस वक्त तक अनाउंस नहीं हुई थी जब मैंने वो दोनों वीडियोस बनाई थी। तो इस वीडियो में मोस्टली माल नया ही देखने को मिलेगा। और इस लिस्ट की सेकंड मूवी तो ऐसी है जिसके बारे में जानने के बाद शौक ना लगे ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो मेरी जान, स्वागत है तुम सबका cinema unfiltered की एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में, और मैं हूं आपका हमदम, आपका दोस्त प्रेम। तो इस लिस्ट की हमारी पहली मूवी है नितेश तिवारी साहब की रामायण। I know इसके बारे में तुम सब जानते हो, लेकिन इसे मैंने इस लिस्ट में इसलिए शामिल किया क्योंकि इस मूवी की कास्टिंग पे कुछ लोग सवाल उठा रहे हैं, जिसका जवाब मैं यहाँ पे कवर करके देना चाहता हूं। एक तो मुझे ये समझ नहीं आता भाई कि कुछ लोग अपने लाइफ में इतना नेगेटिव कैसे हो सकते हैं। कभी हनुमान मूवी में जो दिखाया उससे प्रॉब्लम है, कभी रामायण जो अभी तक आई भी नहीं है उसमें भी प्रॉब्लम देखनी चालू कर दी है। मेरी जान, निगेटिविटी एक बीमारी होती है, बहुत बड़ी साइकोलॉजिकल बीमारी होती है। जिंदगी में चीजों को अगर पॉजिटिव एंगल से देखना शुरू नहीं किया तो कब तुम्हारा खुद का दिमाग तुम्हें खा जाएगा तुम्हें पता भी नहीं चलेगा, और जब पता चलेगा तो शायद बहुत देर हो चुकी होगी। खैर, सबसे मेजर प्रॉब्लम जो इस मूवी में काफी लोगों को नजर आ रही है वो ये कि इस मूवी में हनुमान जी की कास्टिंग गलत हुई है। सनी देओल साहब इस मूवी में हनुमान जी का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं, तो क्या ये कास्टिंग वाकई गलत है? मैं अगर अपना पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू बताऊं तो मेरे हिसाब से ये एकदम परफेक्ट कास्ट है। सी, हनुमान जी के किरदार के लिए हमें जिस एक्टर की जरूरत है वो एक हैवी बिल्ड के साथ होना चाहिए, ये बात बहुत जरूरी है। और उस एंगल से सनी पाजी इस कैरेक्टर के लिए एकदम अनफिट है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन एक चीज जो हम अक्सर भूल जाते हैं वो ये कि हनुमान जी के कैरेक्टर के लिए सिर्फ हैवी बिल्ड की ही जरूरत नहीं है, बल्कि एक अच्छे एक्टर की भी जरूरत है जो कि हनुमान जी की राम जी के प्रति भक्ति को सजीव रूप से हमारे सामने प्रस्तुत कर सके। उसके वॉइस में वो सॉफ्टनेस होनी जरूरी है जो उस समय हमें इमोशनल कर सके जब हनुमान और राम जी का प्रथम मिलन होता है। और सनी देओल साहब परफेक्टली उन इमोशंस को कैरी कर सकते हैं, और उनका यह पोटेंशियल हम उनकी पिछली कई मूवीज में देख चुके हैं। फिर चाहे वो बॉर्डर हो, जहां हमने उनकी आंखों में वो पानी देखा जो ये कह रहा था कि जंग चाहे किसी भी देश के बीच में हो, लेकिन रोता एक फौजी का परिवार ही है। या फिर हम जीत में उनकी परफॉर्मेंस देखें जहां वो एक जानवर से एक मासूम प्रेमी के रूप में ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं और अपनी डायलॉग डिलीवरी में उस मासूमियत को कैरी भी करते हैं। या फिर गदर एक प्रेम कथा को ले लो जो उनकी यूनिवर्सल अपील को ऑडियंस के सामने परोसती है। मैं तो अभी से उनकी वॉइस सुन सकता हूं, जब पहली बार राम जी उनके सामने होंगे तो वो आंसुओं से भरे नैनों के साथ उन्हें प्रणाम करते हुए जब कहेंगे, आप आ गए प्रभु, बहुत प्रतीक्षा कराई आपने। हाँ, अब बात आती है फिजिकल बिल्ड की कि हनुमान जी के बल को प्रदर्शित करने वाली उनकी स्क्रीन प्रेजेंस कैसे काम करेगी, तो उसका सीधा सा जवाब है रामायण में motion capture technology and three D character model के जरिए ये काम किया जाएगा। अब हाँ, मोशन कैप्चर का नाम सुन के थोड़ा adipurush की याद आती है तो डर भी लगता है। तो एज I said earlier कि पॉजिटिव साइड भी हमारे पास है, एमसीयू का हल्क हो या फिर प्लेनेट ऑफ the apps का सीजर, ये सब मोशन कैप्चर टेक्नोलॉजी का ही नतीजा है। और मत भूलिए कि adipurush में वीएफएक्स का काम करने वाली कंपनी ओम राउत साहब के घर की कंपनी थी, लेकिन रामायण में डीएनईजी जैसी कंपनी जो कि खुद से को प्रोड्यूसर भी है रामायण की, वो काम कर रही है वीएफएक्स पे। और डीएनईजी इंडियन मूवीज के साथ ही साथ हॉलीवुड के बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स पे काम कर चुकी है। ब्रह्मास्त्र ट्रिपल आर के साथ ही साथ Avengers Endgame, Dune, Godzilla versus Kong, Aquaman and the Lost Kingdom, ये वो प्रोजेक्ट्स हैं जो इसी कंपनी के हिस्से आते हैं। इवन अक्षय कुमार और टाइगर श्रॉफ की अपकमिंग मूवी बड़े मियां छोटे मियां के साथ भी यही कंपनी जुड़ी हुई है। तो जितना बड़ा बजट रामायण को दिया जा रहा है उस हिसाब से ये लोग आराम से मोशन कैप्चर के जरिए हनुमान जी को स्क्रीन पर दिखा सकते हैं। अभी हाल ही में हमने हनुमान मूवी में हनुमान जी का थ्री डी अवतार देखा। अब थोड़ा और इमेजिन करो कि ये थ्री डी मॉडल और थोड़ा रिफाइन होता और इसकी एनिमेशन ट्रेडिशनल कंप्यूटर जनरेटेड ना होकर मोशन कैप्चर के जरिए रिकॉर्ड की गई होती, तो अभी जो गूजबम्प्स हमने महसूस किए थिएटर में लास्ट के उन दस मिनट्स में, वो दस गुना हो सकते थे। So don't worry, be positive, ये मूवी सही हाथों में है। इस लिस्ट की हमारी सेकंड मूवी है chiranjeevi गारू की Vishwambhara. जी हाँ, यही वो मूवी है जिसकी कहानी जान के दिल गुर्दे फेफड़े सब लाल होने वाले हैं। इस वीडियो के लिए जब मैंने इसकी टाइटल अनाउंसमेंट वीडियो को दोबारा देखा चार पांच बार, तब मुझे समझ आया कि ये कितना बड़ा गेम हो रहा है Vishwambhara, जो कि हमें ये इशारा करता है कि ये यूनिवर्स भी kalki अवतार की तरफ जा रहा है। जी हाँ, ये मूवी कोई सोलो मूवी नहीं होने वाली है, बल्कि मेकर्स ऑलरेडी एक प्लान्ड यूनिवर्स क्रिएट करने की सोच के चल रहे हैं। एज I always say कि स्टार्टिंग से ही प्लान किया हुआ यूनिवर्स ज्यादा सक्सेसफुल होता है रादर देन that कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनबा जोड़ा। यहां पे स्टार्टिंग से ये प्रोजेक्ट किया जा रहा है कि ये एक प्रॉपर सिनेमैटिक यूनिवर्स होगा जिसका नाम है मेगा मास बियॉन्ड यूनिवर्स। अब ये मेगा मास तो समझ आता है chiranjeevi साहब के एंगल से, लेकिन ये बियॉन्ड यूनिवर्स क्या है? तो इसका मतलब हमें समझाया है इस मूवी के कॉन्सेप्ट टीजर ने। बियॉन्ड यूनिवर्स मतलब यहां हमें वो सब देखने को मिलेगा जो कि हमारे इस अर्थ से बियॉन्ड है। मे बी हमें अर्थ के ऊपर जीवन की शुरुआत कैसे हुई या फिर इस अर्थ की ही शुरुआत कैसे हुई वो सब देखने को भी मिले इसमें। और मैं यहाँ पे हवा में बातें नहीं कर रहा हूं, मेरे पास एक प्रॉपर थ्योरी है जो इस बात को सपोर्ट करती है। मूवी का नाम होगा Vishwambhara. Vishwambhara जो कि एक्चुअल में भगवान विष्णु के सहस्त्रों नामों में से ही एक नाम है। Vishwambhara यानी कि विश्व का भरण पोषण करने वाला, यानी कि सिंपल भाषा में कहूं तो संसार के पालन करता भगवान नारायण। अब जो कॉन्सेप्ट वीडियो रिलीज की गई थी उसमें हमें इसकी दुनिया से भी रूबरू कराया गया था और उसको देख के क्लियरली कहा जा सकता है कि यहां बात सेलेस्टियल बीइंग्स तक की हो रही है। इवन इसके अर्ली पोस्टर्स से हमें इंडिकेट भी किया जा रहा है कि इस मूवी का यूनिवर्स फाइव एलिमेंट्स पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश की सम्मिलित शक्तियों का इस्तेमाल करेगा, यानी कि मेगा मास बियॉन्ड यूनिवर्स।
और इन फाइव एलिमेंट्स के प्रतीक स्वरूप हमें ये पांच एजेस वाला स्टार भी हर जगह देखने को मिल रहा है, पोस्टर्स में भी और इस कॉन्सेप्ट वीडियो में भी। लेकिन इस थ्योरी को सुनते वक्त ये ध्यान रखना कि chiranjeevi साहब की ही हम अंजी मूवी भी देख चुके हैं और उसके क्लाइमैक्स में जो कुछ हमने देखा वो आज तक भी ना तो किसी फिल्म मेकर ने रिक्रिएट किया और ना ही री इमेजिन। इस कॉन्सेप्ट वीडियो के स्टार्टिंग में हमें एक डिस्टेंट प्लेनेट देखने को मिलता है। ये अर्थ नहीं है, छोटे छोटे पहाड़ हवा में उड़ रहे हैं, इधर साइड में एक डिफरेंट टाइप का मून भी दिखाई दे रहा है और एक बड़े से फ्लोटिंग पर्वत के ऊपर हमें एक विष्णु मंदिर देखने को मिलता है। ये जगह अर्थ जैसी दिख जरूर रही है बट अर्थ नहीं है। Then हमें इस टेम्पल का एक दरवाजा खुलते हुए दिखाया जाता है जो कि इंडिकेट करता है पद्मनाभ स्वामी मंदिर के उस मिस्टीरियस डोर को, जिसके बारे में काफी सारी थ्योरीज बताई जाती हैं। मे बी ये वाला टेम्पल डोर कोई पोर्टल है जिसका दूसरा सिरा जुड़ा है पद्मनाभ स्वामी टेम्पल डोर से। Then हम देखते हैं कि टेम्पल के तहखाने टाइप जगह में एक साधु बाबा एक बड़े से बीज के आकार के एक बॉक्स में शायद से रेड कपड़े के अंदर एक बच्चे को बंद कर रहे हैं और इस बॉक्स के ऊपर भी हम इस फाइव एलिमेंट्स वाले स्टार को देख सकते हैं। ये बॉक्स बंद होने के साथ ही इसके ऊपर एक लॉक एक्टिवेट हो जाता है और फिर वहां से किसी दूसरे पोर्टल के थ्रू टेलीपोर्ट होकर हमारी अर्थ की तरफ बढ़ता है। ये बॉक्स इतना पावरफुल है कि अपने रास्ते में आने वाली एक उल्का पिंड तक को डिस्ट्रॉय कर सकता है और फिर ये बीज रूपी बॉक्स उन उल्का पिंडों के साथ ही अर्थ से आ टकराता है और एक क्रेटर में हमें दिखाई देता है बाद में। साथ ही यहाँ पे नोटिस करने वाली बात यह भी है कि ये बॉक्स जब अर्थ पे गिर रहा होता है तो हमें इसके साक्षी के रूप में हनुमान जी का एक ह्यूज स्टैचू दिखाया जाता है, लाइक कि हनुमान जी खुद आई विटनेस हैं इस बॉक्स के अर्थ पे आने के। और एट the end जब उस बॉक्स का लॉक डीएक्टिवेट होता है और वो बॉक्स वापस से ओपन होता है तो हमें टाइटल दिखाई देता है Vishwambhara, यानी कि इस बॉक्स में जो बच्चा है वो ही Vishwambhara है, यानी कि भगवान विष्णु का कोई मेटाफोरिकल अवतार जो पृथ्वी पे आया है। अब खुद सोचो कि ये यूनिवर्स किस बारे में हो सकता है। भगवान विष्णु, पद्मनाभ स्वामी टेम्पल, हनुमान जी, अवतार, सेलेस्टियल बीइंग एंड Vishwambhara. अब हमारे दिमाग में तो एक ही चीज आ रही है कि ये यूनिवर्स भी kalki अवतार की प्रोफेसी पे ही बेस्ड होगा कहीं ना कहीं, यानी कि kalki अवतार की प्रोफेसी पे अब हमें एक दो नहीं बल्कि तीन तीन यूनिवर्स मिल रहे हैं। पहला है प्रभास का kalki 2898 एडी वाला यूनिवर्स जो कि kalki अवतार को मेटाफोरिकली एक्सप्लोर करेगा। दूसरा है प्रशांत वर्मा सिनेमैटिक यूनिवर्स जो कि kalki अवतार को लिटरली एज लेजेंड एक्सप्लोर करेगा। और third one is now this beyond universe जो कि kalki अवतार को ही एक सेलेस्टियल पॉइंट ऑफ व्यू से एक्सप्लोर करेगा। तो भाई इन फ्यूचर सिनेमा के चाहने वालों के लिए मजा ही मजा होने वाला है। और इस लिस्ट की हमारी तीसरी मूवी भी kalki ही है, यानी कि kalki 2898 एडी। लेकिन चूंकि हम इस मूवी के ऊपर डिटेल में काफी बातें कर चुके हैं तो हम यहाँ पे एक और बोनस मूवी उठा लेते हैं। लेकिन उसके पहले चूंकि kalki की बात हुई है तो एक लेटेस्ट चीज बता देता हूं। kalki के सेट डिजाइन का जो स्क्रैच वीडियो वैजयंती मूवीज वालों ने डाला हुआ है अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर, उसका एक स्क्रीनशॉट है और उसमें भी पद्मनाभ स्वामी टेम्पल को रिक्रिएट किया जा रहा है। मतलब ऐसा मेरा गेस है, ये कोई लीक नहीं है, ये खुद इन्होंने अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर डाली हुई है, उसको डिकोड किया गया है। तो कुल मिला के kalki से रिलेटेड कोई भी प्रोजेक्ट होगा उसमें पद्मनाभ स्वामी टेम्पल का कनेक्शन दिखाया ही जाना है, फिर चाहे the hidden Hindu book पढ़ लो। खैर तो इस लिस्ट की हमारी बोनस मूवी है जगदेका वीरुडु अतिलोका सुंदरी, यानी कि a universal hero and the other worldly beauty, बोले तो दूसरे लोक की सुंदरी। हिंदी में ये आदमी और अप्सरा के नाम से आई थी।
इसमें लीड रोल में थे chiranjeevi गारू और श्रीदेवी। यहाँ ये मूवी लिस्ट में इसलिए है क्योंकि इसके प्रोड्यूसर्स ने कुछ टाइम पहले एक स्टेटमेंट दी थी कि वो इसका सीक्वल लाने की तैयारी में है विद रामचरण एंड जाह्नवी कपूर, और अगर ऐसा हुआ तो भाई मजा आ जाएगा। और तुम्हें वो मजा फील होगा जब मैं इस मूवी की स्टोरी तुम्हारे साथ शेयर करूंगा। ये मूवी आई थी 1990 में। मूवी का हीरो राजू जो कि एक हिल स्टेशन का टूर गाइड है और साथ में चार अनाथ बच्चों को पालता है, जिनमें से एक बच्चा घायल हो जाता है। तो एक आयुर्वेदिक गुरु ये सजेस्ट करते हैं कि इसका इलाज मिलेगा हिमालय पे मानसरोवर झील पे, जहां उस वक्त स्वर्ग से देवराज इंद्र की बेटी इंद्रजा अर्थ पे घूमने आती है, लेकिन वापस स्वर्ग लौटते हुए उसकी रिंग अर्थ पे छूट जाती है, जो कि उसका स्वर्ग में घुसने का पासपोर्ट था। इस चक्कर में वो अर्थ पे ही रह जाती है। इधर अर्थ पे उसकी मुलाकात राजू से होती है। दूसरी तरफ अर्थ पे एक हरामी जादूगर है जिसका रोल प्ले किया है अमरीश पुरी साहब ने। एंड मुझे ये ज्यादा इंटरेस्टिंग लगा क्योंकि अमरीश पुरी साहब ने इस मूवी में तेलुगु डायलॉग भी अपनी खुद की वॉइस में डब किए थे। यानी कि भले ही ये पैन इंडिया मूवी का फैशन अब चालू हुआ हो, लेकिन नॉर्थ एंड साउथ इंडस्ट्रीज पहले से ही एक साथ काम करती आ रही हैं, वो भी पैशनेटली। एंड अमरीश पुरी साहब ने जो काम किया है वो वाकई काबिल तारीफ है इस मूवी में। खैर, जादूगर इंद्रजा से क्या चाहता है और राजू इस सब में कहां पे फिट होता है वो तो इस मूवी को देखने के बाद ही पता चलेगा तुम्हें। मेरी तरफ से हाईली रिकमेंडेड है, स्पेशली फैंटेसी जोनरा के चाहने वालों के लिए। लेकिन इसकी एक खास बात मैं बता दूं कि ये तेलुगु सिनेमा की एक कल्ट क्लासिक मूवी है और इसके सॉन्ग बियॉन्ड क्लासिक हैं। इसका एक गाना है जिसको कि बाद में एज it is Hindi में रीमेक किया गया दो साल बाद 1992 की बेटा फिल्म में, हाँ वही अनिल कपूर वाली। गाने का नाम था धक धक करने लगा मोरा जियरा डरने लगा। खैर, तो इस मूवी का अगर सीक्वल बनता है विद रामचरण एंड अपनी जानू, तो भाई मैं देखने कैसे नहीं जाऊंगा। मतलब ये मूवी देखने ना जाऊं ये हो नहीं सकता, और तुम ये मूवी ना देखो ये मैं होने नहीं दूंगा। वेल, तो कैसी लगी तुम्हें इस लिस्ट की मूवीज और कैसी लगी मेरी वीडियो, कमेंट्स में जरूर बताना। अपना प्यार लौटाना मत भूलना चैनल के ऊपर। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।